मुख्यमंत्री कमलनाथ सरकार ने मध्य प्रदेश के बेरोजगारों को अब किसान बनाने की तैयारी की है। यह पूरी रणनीति। तो स्वागत है आपका इन Gyan Mitram News में और मैं हूं आपका ज्ञान मित्र Kuldeep pandey. दर्शकों, आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मुख्यमंत्री कमलनाथ सरकार द्वारा बेरोजगारों को लिए किसान बनाने की तैयारी में है क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें। चलिए दोस्तों, अपना समय को आज शुरू करते हैं। आज का विषय जान लेते हैं पूरी अपडेट खबर को विस्तार से। दोस्तों, आपको बता दें कि मध्य प्रदेश की कांग्रेस सरकार शुरू से ही अजीब गरीब फैसले के लेकर चर्चा में है। बेरोजगारी दूर करने के लिए पहले सरकार ने युवाओं को ढोर यानी पशु चराना और बाद में बैंड बाजे बजाने का प्रशिक्षण देने का फैसला लिया था, जिसको लेकर सरकार की देश भर में खूब किरकिरी हुई है। अब सरकार बेरोजगारों से खेती कराने जा रही है। इसके लिए बेरोजगारों को बाकायदा सरकारी जमीन दी जाएगी, जिस पर वे उद्यानिकी फसलें लगा सकेंगे। सरकार का यह फैसला किसी के गले नहीं उतर रहा है, क्योंकि खेती में घाटा होने की वजह से लोग ग्रामीण क्षेत्र से बड़े बड़े शहरों की ओर से तेजी से पलायन कर रहे हैं। मुख्यमंत्री कमलनाथ सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगार युवकों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए ग्रामीण क्षेत्र में खाली पड़ी सरकारी जमीन पर उद्यानिकी फसलों के लिए उपयोग का अधिकार देने का प्रारूप बनाने के निर्देश दिए हैं। नाथ ने पंचायत विकास की पंचायत विभाग की बैठक में अफसरों से ग्रामीण क्षेत्र में खाली पड़ी जमीन का डाटा एकत्रित करने को कहा है। खास बात यह है कि खेती करने के लिए बेरोजगारों को न्यूनतम किराए पर तीन या पाँच साल के जमीन दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि ग्रामीण क्षेत्र के युवाओं को शासकीय भूमि उपयोग का अधिकार देकर उन्हें बड़े पैमाने पर रोजगार उपलब्ध कराना जा सकता है। उन्होंने कहा है कि इस भूमि पर मालिकाना हक सरकार का ही होगा। इसके लिए था बैंड बाजा सिखाने का फैसला। दोस्तों, आपको बता दें, कमलनाथ सरकार ने ग्रामीण क्षेत्र में पारंपरिक आय के साधनों के जरिए आय बढ़ाने की योजना बनाई थी, जिसको जिससे गांव में कम पढ़े लिखे और खाली पड़े युवाओं को काम मिल सके। इसके लिए पशु चराने से लेकर बैंड बाजा बजाने सरीके काम का प्रशिक्षण देने की योजना बनाई गई है। हालांकि यह बात अलग है कि छः महीने में अभी तक एक भी युवा बैंड बाजा और ढोल चलाने सिखाने नहीं आया है। तो अब देखना यह होगा कि कहाँ तक सक्सेस हो पाती है किसान बनाने की इनकी ये योजना। हम इस पर लाइव अपडेट बनाए हुए हैं, जैसे कुछ नया अपडेट आता है हम सबसे पहले आपको सूचित करते हैं। दर्शकों, तो आशा करते हैं आशा करते हैं आपको हमारा आज का विषय बस पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी जानकारी से लाभान्वित हो सकें। और यदि आपने अभी तक हमारे Gyan Mitram News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे Gyan Mitram News को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुँच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सकें।
दर्शकों, आज के इस वीडियो में इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं नए विषय के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।